दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे cetzine syrup के बारे में। cetirizine इसके अंदर सोल्ट आता है इसके बारे में कि भाई कहाँ पर चलती है, कितने बड़े बच्चे में चलती है, बच्चे को किस तरह से डोज दी जाती है, बच्चे की उम्र देख के कितना डोज दे, क्या साइड इफेक्ट करती है, कौन सी प्रॉब्लम में काम आती है। वीडियो पूरा देखिएगा, सब कुछ जानेंगे। देखिए दोस्तों, cetzine एक ब्रांड आता है डॉक्टर रेड्डी कंपनी का। ये ड्रॉप में भी आती है, छोटे बच्चे जो होते हैं एक साल से छोटे बच्चे, उसमें चलती है, ड्रॉप आती है। उसमें मैंने वीडियो बना रखा है, उसमें डोज का थोड़ा हिसाब किताब होता है, अगर आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। ये सिरप है, करीब करीब एक साल से बड़े बच्चे इसका यूज करते हैं, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, इस तरह के बच्चे यूज करते हैं। इससे बड़े लोगों के अंदर cetirizine दस एम जी में टेबलेट आता है। ये सिरप है, ये बच्चों में आती है, इसलिए इसके अंदर cetirizine पाँच एम जी आता है। cetirizine इसके अंदर इंग्रेडिएंट आता है। cetzine तो एक ब्रांड है, ठीक है, डॉक्टर रेड्डी कंपनी ना, डॉक्टर रेड्डी कंपनी का ब्रांड है cetzine. इसके अंदर आता है cetirizine. cetirizine इंपॉर्टेंट सोल्ट होता है, ये, ये इसके आता है सोल्ट होता है, इंग्रेडिएंट होता है, जेनरिक नेम होता है। तो बच्चों में पाँच एम जी चलता है, करीब करीब एक दो साल से बड़े बच्चों में ये प्रिस्क्राइब की जाती है। छोटे बच्चों के पीडियाट्रिक डॉक्टर होते हैं, वो छोटे बच्चों में प्रिस्क्राइब करते हैं, तो सेल्फ यूज नहीं करना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं भाई क्यों दिया जाता है। पहले प्राइस जान लेते हैं। चौवालीस रुपये के आसपास ये साठ एम एल की, अभी इसकी जो प्राइस है वो चौवालीस रुपये के आसपास मिलती है। साठ एम एल का एक पीस मिल जाता है। तो समझते हैं तो भैया cetirizine, cetirizine क्या होता है दोस्तों? cetirizine एक एंटी एलर्जिक सोल्ट होता है, एंटी हिस्टामिन सोल्ट होता है। हिस्टामिन एक केमिकल मैसेंजर होता है जो कि बॉडी के अंदर बन जाता है, किसी भी कारण से बन सक, बन सकता है बॉडी के अंदर। जब ये बनता है तो बॉडी के अंदर बच्चों में एलर्जी को प्रोड्यूस कर देता है। ये छोटे बच्चों में बन जाता है, बड़े लोगों में बन जाता है, इसलिए बड़े लोगों में दस एम जी देना पड़ता है क्योंकि बॉडी वेट ज़्यादा होता है, और बच्चों में बॉडी वेट कम होता है तो पाँच एम जी देना पड़ता है। और एकदम ही छोटा बेबी होता है वहाँ ढाई एम जी आता है, वो ड्रॉ में आता है। तो हिस्टामिन नाम के केमिकल मैसेंजर को ये ब्लॉक कर कर काम करता है। हिस्टामिन एक केमिकल मैसेंजर होता है जो बॉडी में बन जाता है, तो उस हिस्टामिन को ये ब्लॉक कर देता है, बनने नहीं देता। तो S H I S T A M I N E N E है, ठीक है। तो ये केमिकल मैसेंजर होता है जो बॉडी में एलर्जी को प्रोड्यूस करता है। एलर्जी यानी जैसे नाक से पानी आ रहा है, बच्चे के नाक बंद है, बच्चे की कोई स्किन रैशेज आ गए हैं, स्किन पे एलर्जी है, बच्चे की खुजली चल रही है, बच्चे की आंखों से पानी आ रहा है, बच्चे की आंखों में रेडनेस है, लालिमा है, तो वहाँ पर इस टाइप की एलर्जी को प्रोड्यूस करता है जिसको कहते हैं हिस्टामिन। तो ये क्या होता है, एंटी हिस्टामिन है। एंटी हिस्टामिन यानी इसको ये ब्लॉक कर देता है, बनने ही नहीं देता, जिसके कारण वो एलर्जी जो हो रही है बच्चे को ठीक हो जाती है। अब डॉक्टर कहाँ कहाँ दे सकते हैं? देखिए, अगर बच्चे की नाक बंद है, बच्चे की नाक से पानी आ रहा है, बच्चे को हल्की फुल्की खांसी आ रही है, बच्चे के गले में इरिटेशन है, बच्चे की कोई स्किन एलर्जी है, रेडनेस है, वहाँ डॉक्टर इसको दे सकते हैं। छोटे बच्चों में करीब करीब एक साल से लेकर चार से पाँच साल, छः साल तक के बच्चों में प्रिस्क्राइब की जाती है। अब बात करते हैं भाई इन प्रॉब्लम के बाद इसकी डोज कितनी हो सकती है। तो बच्चों में जो डोज होती है ना, इसकी ढाई एम एल, अगर कोई बच्चा डेढ़ दो साल तक का तो ढाई एम एल दिन में ओडी हो सकती है, रात को हो सकती है। कई बार इसको एक सुबह एक शाम भी कर सकते हैं। और थोड़ा बच्चा चार पाँच साल तक का वहाँ पर पाँच एम एल हो सकती है, ओडी भी हो सकती है रात को, और बीडी भी हो सकती है। बीडी यानी टू टाइम, टू टाइम्स, दो बार। ओडी यानी one time, once in a day. BD यानी टू टाइम्स, दिन में दो बार, सुबह शाम, खाने के बाद या खाने से एक घंटे पहले, दोनों तरीके से दी जा सकती है। तो इस तरीके से थोड़ी ज़्यादा हो सकती है। बात करते हैं भाई क्या साइड इफेक्ट कर सकती है बच्चे को जब देंगे तो बच्चे के कोई इतना साइड इफेक्ट नहीं करती है। छोटे बच्चे होते हैं, कई बार ये होता है कि भैया देने के बाद हो सकता है बच्चे को नींद ज़्यादा आते हैं, क्योंकि इनसे नींद वगैरह आ सकती है। अच्छी बात है, जितना बच्चा नींद लेगा उतना प्रॉब्लम जल्दी ठीक होगा। और इनके अलावा बच्चे के वोमिटिंग हो सकता है, बच्चे के इनडाइजेशन हो सकता है, थोड़ा गैस सा बन सकता है। इनके अलावा कोई ज़्यादा कोई मेजर साइड इफेक्ट नहीं करती है, लेकिन फिर भी कोई भी दवा हो जो एलोपैथिक होती है वो डॉक्टर की सलाह से दी जाती है। ऐसे तो दवाई की दुकान पर आपको मिल जाएगी, लेकिन फिर भी डॉक्टरी सलाह से ही देना चाहिए। एंटी हिस्टामिन सॉल्ट है, एंटी एलर्जिक सॉल्ट है। तो दोस्तों संपूर्ण होता है cetzine syrup के बारे में। इस वाइट बोर्ड पर आप कौन सी सिरप, कौन सी ड्रॉप, कौन सी टेबलेट, कौन सी प्रॉब्लम के बारे में जानना चाहते हो, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, वीडियो बना देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।